आज मैं आपको दुबई के कामियाब तरीन कारोबार के मतलिक इंफर्मिशन फराहम करूँगा आज मैं आपके लिए जो बिजनस लेकी आया हूँ उसका नाम है Rental Holiday Homes LLC Company Without Local Sponsor आज मैं आपको लाइसन्स के हसूर का मुकमल तरीका कार और उसकी कोस्ट बताऊँगा कि लाइसन्स हासिल करने में इनके Approval के लिए दिगर मामलात के लिए कौन-कौन सी फीसे दरकार होती है, कौन-कौन सी डाकुमेटेशन दरकार होती है और किन-किन दफातर से रुजू करना पड़ता है मुकमल तफसिलात बताऊँगा जी, तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ जी, तो नाजरीन, जैसे कि मैं पेछली वीडियो में जिकर कर चुका हूँ कि ये वीडियो हमारी दो इसमें मुश्मिल है जो पहले हिसा गुज़र चुका है उसमें मैंने आपको प्रेंटल होलिडे हॉम्स, LLC कमपनी की खसूसियात और कमपनी फॉर्मेशन को बतलिक तफसीला बताया है और दूसरे इसमें लाइसन्स के हसूल का मुकमल तरीकागार और उसकी कोस्ट बताऊँगा कि लाइसन्स हासिल करने में इनकी अप्रूबल के लिए दिगर मामलात के लिए कौन-कौन सी फीसे दरकार होती है उनकों सी डॉक्मेटेशन दरकार होती है और किन-किन दफातर से रुजू करना पड़ता है मुकमल तफसिलाथ बताऊंगा जी तो नाज़रिन ललसी कंपनी में आप जितने चाहे पार्डनर एड़ कर सकते हैं दो कर लें, तीन कर लें, चार कर लें, छे कर लें, यह आपकी मर्जी है उसी हिसाब से आप अपनी मर्जी से प्राफट शेर भी निकाल सकते हैं प्राफट शेर या तो कैपिटल की बेस वे होगा या वर्किंग क्रपास्टिक की बेस वे होगा कुछ पार्णर ऐसे होते हैं जो capital भी लगाते हैं और working भी करते हैं फिर उनका profit share उसी साह से calculate होता है इस license के तहट आप partner के दो वीज़े हासिल कर सकते हैं अगर दो से ज्यादा partner है तो उनको आप memorandum association के तहट मुख्तलिक बड़े वीज़े इशो करवा सकते हैं मसलिए जर्णर manager, accounts manager, marketing manager, front desk officer, housekeeping in charge, kitchen supervisor, kitchen chef, accounts manager ववगेरा इस business के लिए भी physical office होना जरूरी है जो के 20, 25, 30, 40,000 तक सलाना मिल जाता है फिर उसके बाद उसकी renovation ताकि inspection के दुरान वो आपका office activate हो जो कि काफी costly हो जाता है इस सारे खर्चे से बचने के लिए हुकूमत दुबई ने एक और अच्छा एकदाम किया है क्योंकि बहुत सारे कारवारी हज़रात स्टार्ड में physical office लेने के गुंजाइश नहीं रखते तो दुबई government उनको virtual office की सुलत फराहम करती है लेसंस के इजरा के लिए tendency contact होना ज़रूरी है लेकि वो सारे कारवारी हज़रात physical office की गुंजाइश नहीं रखते हम आपको virtual office ले provide करके देंगे हम आपको virtual office का भी arrange करके देंगे हमारे मुक्तलिक business center से joint venture है ये बिल्कु लीगल है और government की तरफ से approved है जी तो नाजिन अब आते हैं लेसंस की cost की तरफ के इसमें कौन सी फीसे दरकार होती है हमकी क्या प्राइज है जी तो सबसे पहले initial approval ली जाती है जिसकी फीस 235 दिरम है trade name reserve किया जाता है जिसकी फीस 735 दिरम है member under association और court फीस अदा की जाती है जो के तरफ की तरफ से प्रवाइड करदा virtual office भी एक option है जिसकी cost तकरीबन 6-7 दिरम है इसके बाद lessons की fees आती है lessons का voucher निकलता है जिसकी price तकरीबन 12-13 दिरम है इसके बाद immigration card 650 दिरम labor card 650 दिरम क्योंकि LLC बिजनस में आप खुद ओनर है आपका personal e-signature card इशो होता है जिसकी cost 400 दिरम है हम आपको तमाम invices government की रसीदे exact provide करेंगे और जो आपकी cost लगी हो जो हम आपसे रसूल कर लेंगे इसके लवा हमारे service charges है जो के हमारा हक है जो के 5000 दिरम है जिसमें हर तरह की typing, documentation, license formation e-signature card, immigration card आपके visa process तमाम services शामिल है rental holiday homes, LLC company के license formation के मतलिक या license के जिराग के मतलिक तमाम खिदमाग हमारी company, हमारी team प्राहम करेगी जो भी फीसे हैं वो government की फीसे हैं आपकी payments के वस आपको government की receipt provide की जाएंगी जो कि आप कहीं पे भी verify करवा सकते हैं आपको बिलकुल exact original रसीधे provide की जाएंगी जिसमें कोई दो नमबरी नहीं होगी कोई tempering नहीं होगी आपको original रसीधे provide की जाएंगी और इस सारे process के वस हमारे company service charges जो के हमारा हक है जी तो नाजरी में मजीद वहनुमाई के लिए दिये जे नमबर पर आप call कर सकते हैं या बार सा message कर सकते हैं मजीद अफसिलात के लिए हमारे channel को subscribe करें और well icon को press करना ना भूलिएगा ताकि हर तरह की updates आप तक पहुंचती रहे अपना धेर सारा ख्यार रखिएगा अल्लाने के बाद